दोस्तों नमस्कार, इलेक्ट्रिकल एंड मोर चैनल में मैं संदीप चौहान आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको पावर सेवर के बारे में बताने वाला हूं। जैसा कि दोस्तों बताया जाता है कि पावर सेवर हमारे घर की बिजली को बहुत ज़्यादा कम कर देता है। तो दोस्तों पावर सेवर के अंदर ऐसा क्या लगा होता है जो हमारी बिजली को कम करता है? क्या वाकई पावर सेवर बिजली को कम करता है या फिर नहीं करता है? ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने सुपर मैक्स के पावर सेवर मंगाए हैं, इन्हें मैंने अमेज़न से मंगाया है। दोस्तों पावर सेवर मार्केट में बहुत ही सस्ती रेट में उपलब्ध हैं। डिस्क्रिप्शन में इन पावर सेवर का मैंने लिंक भी दिया है, वहाँ से जाकर आप इन पावर सेवर को परचेज भी कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस पावर सेवर के अंदर एक मैनुअल भी दिया हुआ है। इस मैनुअल में लिखा हुआ है कि यह पावर सेवर 40% बिजली की बचत करता है। तो इस पावर सेवर के अंदर ऐसा क्या लगा होता है जो हमारे घर के बिजली के बिल को कम कर देता है? यहाँ पर भी इस पावर सेवर के आप देख सकते हैं सात से आठ इसके फ़ायदे दिए हुए हैं और यहाँ पर इसका सर्किट डायग्राम दिया हुआ है। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम पावर सेवर को खोलेंगे और देखेंगे कि इसके अंदर कौन-कौन से पार्ट्स लगे हुए हैं जो हमारे घर के बिजली के बिल को कम करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने पावर सेवर ले लिया है। सबसे पहले इस पावर सेवर को हम चलाकर देख लेते हैं कि यह पावर सेवर अभी वर्किंग कंडीशन में है कि नहीं है। इसको चेक करने के लिए हमने यहाँ पर एक्सटेंशन बोर्ड को ले लिया है। इस एक्सटेंशन बोर्ड के अंदर इस पावर सेवर को लगाएंगे और चेक करेंगे कि पावर सेवर अभी वर्किंग कंडीशन में है कि नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर पावर सेवर की तीनों लाइट जल रही है। दोस्तों यहाँ पर जो पावर सेवर हमने लिया है इसके ऊपर तीनों लाइट किस चीज़ की है यहाँ पर दिया हुआ नहीं है, लेकिन इससे हमें यह तो पता चल रहा है कि पावर सेवर अभी रनिंग कंडीशन में है। जब हम इस पावर सेवर को खोलेंगे तभी हमें पता चलेगा कि इस पावर सेवर के अंदर जो तीनों लाइट दी हुई है वह किस किस चीज़ के लिए दी हुई है। यहाँ पर तो हमें तीनों लाइट अभी जलती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन इस लाइट को देखकर हम पता नहीं कर सकते हैं कि हमारा पावर सेवर बिजली की भी बचत कर रहा है कि नहीं कर रहा है। जैसा कि यहाँ पर ग्रीन लाइट जल रही है तो ग्रीन लाइट से हम समझते हैं कि पावर सेवर बिजली की बचत कर रहा है, लेकिन इस पावर सेवर के अंदर क्या है, अंदर ग्रीन लाइट कहाँ पर जुड़ी हुई है वो भी हमें देखना होगा। इस पावर सेवर को खोलने से पहले हमें इसे डिस्चार्ज करना होगा। दोस्तों किसी भी पावर सेवर को खोलने से पहले या फिर उसके अंदर वर्किंग करने से पहले हमें उसे डिस्चार्ज कर लेना चाहिए। यदि हम डिस्चार्ज नहीं करेंगे तो इस पावर सेवर के द्वारा हमें झटका लग सकता है, क्योंकि पावर सेवर बिजली को स्टोर कर लेता है और यदि हम उसको टच करते हैं तो वह बिजली हमारे शरीर में आ जाती है, जिससे हमें झटका लग सकता है। तो कभी भी पावर सेवर के अंदर यदि आप काम कर रहे हैं तो आप उसको शॉर्ट कर लें। इस तरीके से आप उसको शॉर्ट कर लेंगे तो आपका पावर सेवर फिर आपको झटका या फिर आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अब इस पावर सेवर के अंदर यहाँ पर हमें सील ब्रेक करनी होगी। इसके लिए हमने यहाँ पर चाकू लिया है, सील ब्रेक कर लेते हैं। सील ब्रेक करने के बाद हमें इसे खोलना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसके चारों स्क्रू खोलकर इसे बाहर निकाल लिया है।
अब आप इसके अंदर देख सकते हैं, जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि इसके अंदर ऐसा कुछ इंजीनियरिंग नहीं है। इसके अंदर आपको केवल चार वायर दिख रहे हैं, दो वायर जो हैं वह इस कार्ड पे गए हैं और दो वायर जो हैं वह इस कंपोनेंट पे गए हैं। दोस्तों ये जो यहाँ पर ब्लैक कलर का आप देख रहे हैं, इसके अंदर कैपेसिटर लगाया हुआ है। जो हमारे फ़ैन के अंदर कैपेसिटर होता है वो कैपेसिटर ही इसके अंदर लगाया हुआ है। वो भी दोस्तों मैं आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले इस कार्ड को हम देख लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इस कार्ड को मैंने बाहर निकाल लिया है। इस कार्ड पर दो पीले वाले वायर जुड़े हैं। ये पीले वाले वायर हमारे इस पॉइंट से आए हैं। यहाँ पर हमें फेज और न्यूट्रल देना होता है, तो फेज और न्यूट्रल इस कार्ड पे आए हैं। तो दोस्तों इसका मतलब है कि यह जो कार्ड है यह केवल इतना बताएगा कि हमारा पावर सेवर अभी रनिंग कंडीशन में है कि नहीं है। यहाँ पर जो तीन इंडिकेशन लाइट दी है उनका कोई मतलब नहीं है। यदि हमें मैन्युफैक्चरर एक लाइट भी देता तो भी हमें पता चल जाता कि हमारा पावर सेवर रनिंग कंडीशन में है कि नहीं है। तो यहाँ पर केवल बेवकूफ़ बनाने के लिए इस पावर सेवर के अंदर तीन लाइटें दी गई है। इन तीन लाइटों का कोई मतलब नहीं है। इन तीन लाइटों से हमें केवल यही पता चलता है कि हमारे पावर सेवर के अंदर अभी बिजली जा रही है। इसके बाद इस पावर सेवर के अंदर इन दोनों पॉइंट के बीच में आप देख सकते हैं यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है। दोस्तों ये जो रेजिस्टेंस है इस, यह हमारे पावर सेवर को डिस्चार्ज करने के काम आता है। फिर भी हमें यदि पावर सेवर पर काम करना है तो पावर सेवर को अलग से डिस्चार्ज कर लेना चाहिए, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था। यहाँ पर दोस्तों रेजिस्टेंस दिया हुआ है, लेकिन रेजिस्टेंस पर हमें भरोसा नहीं करना चाहिए, हमें पावर सेवर को अलग से डिस्चार्ज कर कर ही रखना चाहिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस ब्लैक वाले बॉक्स के अंदर कैपेसिटर लगा हुआ है। तो दोस्तों इस कैपेसिटर को भी हम बाहर निकाल लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसको हल्का सा खींचा है और हमारा कैपेसिटर बाहर आ गया है। दोस्तों यहाँ पर इस कैपेसिटर के ऊपर कुछ ब्राउन कलर का प्रोडक्ट डाला हुआ है, कुछ मटेरियल डाला हुआ है, इससे इस कैपेसिटर को फिक्स किया हुआ है। आप देख सकते हैं बाहर से हमारा जो पावर सेवर वो कितना अच्छा दिख रहा था, अंदर की साइड इसके अंदर सारा कुछ जुगाड़ बनाया हुआ है। कोई भी दोस्तों स्टैंडर्ड चीज़ नहीं लगाई है, इसके अंदर सारा कुछ जुगाड़ है। जो कैपेसिटर बनाया हुआ है वो भी पूरी तरीके से जुगाड़ से बनाया हुआ है। जो तीनों लाइट लगाई हुई है उस लाइट का कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर जो कैपेसिटर लगाया हुआ है वह चार माइक्रोफेरेड का है। जैसा कि हमारे फ़ैन के अंदर 2.5 माइक्रोफेरेड का कैपेसिटर यूज होता है, लेकिन इसके अंदर 4 माइक्रोफेरेड का कैपेसिटर यूज किया हुआ है। मतलब हमारे जो पंखे के अंदर कैपेसिटर होता है उससे दो गुना कैपेसिटी का कैपेसिटर इसके अंदर लगाया हुआ है। अब इस ब्राउन कलर के प्रोडक्ट को भी हम हटा लेते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर वाकई में कैपेसिटर है या फिर कुछ और चीज़ लगा रखी है। जैसा कि आप देख सकते हैं जो पंखे के अंदर कैपेसिटर का मटेरियल होता है वैसा ही मटेरियल हमें इसके अंदर दिखाई दे रहा है, यानी इसके अंदर कैपेसिटर तो लगाया हुआ है। यहाँ पर दोस्तों मैंने जो पावर सेवर मंगाए हैं उसे मैंने साढ़े तीन सौ रुपये में मंगाए हैं, लेकिन इसको खोलने पर हमें पता चलता है कि इस पावर सेवर के अंदर कुछ भी नहीं है। यह पावर सेवर की यदि वैल्यू निकाली जाए, यदि कॉस्ट निकाली जाए तो बीस रुपये से ज़्यादा नहीं है।
फिर भी जो कंपनी वाले होते हैं वह इसका दस गुना ज़्यादा प्राइस लेते हैं। तो यहाँ पर ये पावर सेवर हमें साढ़े तीन सौ रुपये में मिला है। दोस्तों, आपको पता चल गया होगा कि पावर सेवर के अंदर कुछ नहीं होता है। पावर सेवर के अंदर केवल कैपेसिटर लगा दिया जाता है। यहाँ पर हम पंखे का कैपेसिटर लगाएंगे तो भी काम चल जाएगा। और दोस्तों, इसके साथ ही पावर सेवर पर मैंने और भी प्रैक्टिकल किए हुए हैं कि पावर सेवर बिजली की वाकई बचत करता है कि नहीं करता है। उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया है, तो वो वीडियो देखकर भी आप पता कर सकते हैं कि पावर सेवर बिजली की कितनी बचत करता है। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि पावर सेवर के अंदर क्या होता है और पावर सेवर बनाने वाली कंपनियां कस्टमर्स को किस तरीके से बेवकूफ़ बनाती है, कम प्राइस की चीज़ों का किस तरीके से बहुत ज़्यादा मूल्य लिया जाता है, यहाँ पर आपने देख ही लिया है। तो दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और यदि आप इस पावर सेवर के बारे में और भी जानना चाहते हैं कि पावर सेवर किस तरीके से बिजली की बचत करता है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं अपने चैनल पर इस तरह के वीडियो डालता रहता हूँ। थैंक यू दोस्तों, thank you so much for watching my video. Thank you, thank you so much.